आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ, आप Paytm से कैसे कोई भी मोबाइल नमबर रिचार्ज कर सकते हैं, चलिए सुरू करते हैं, सबसे पहले अपने मोबाइल माएंगे, मोबाइल माने के बाद यहाँ पर आपको Paytm आप ओपन कर लेना है, Paytm आप ओपन करने के बाद य जो मोबाइल नमबर आप रिचार्ज करना चाहते हैं, वो मोबाइल नमबर डालना है, जैसे मैं एक मोबाइल नमबर ले ले रहा हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं, मोबाइल नमबर यहाँ साइड में जो operator होंगे, वो सो हो जाएंगे, जैसे ID, और फोन वगेरा, तो पर ब्राउज पर देखेंगे, यहाँ पर आप इस पेसल चाहते हैं, तो पर पर किलिक करेंगे, तो यहाँ पर जैसे मैं इस पेसल पर यहाँ साइड में ब्राउज प्लान पर किलिक करेंगे, तो यहाँ पर इस नमबर से जितने रिलेटर जितने प्लान चल रहे होंगे, व पर क्लिक करेंगे तो यहां पर जो इस पेसल छोटे से बड़े रिचार्ज हैं वो सारे रिचार्ज आपको दिख जाएंगे तो यहां से भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं इस पेसल रिचार्ज से पर तो यहां पर देख सकते हैं यह सारे बड़े से बड़े छोटे छोटे सारे र करना है तो यहां पर नेट का सारी रिचार जाएंगे जैसे मैं यहां पर 56 रुपए वालवा सिल्क्ट कर ले रहा हूँ यहां पर देख सकते हैं सलीक्ट करने के बाद आपको सबसे नीचे चले आना है प्रοषीड पेपर किलिक कर देना है यहां पे आपको payment option चुल लेना है जैसे यहां पे देख सकते हमारा UPI बना हुआ है तो यहां पे डेविट card credit card से भी payment कर सकते हैं चलिए मैं UPI से payment करके दिखा रहा हूँ UPI paper click करेंगे तो यहां पे आपको अपना UPI pin number डालना है जैसे यहां पे 100 करके यहां पे height पे देख सकते हैं click करेंगे तो आपका pin number so हो जाएगा जो आपने डाला हुआ है तो यहां पे right पर click करेंगे आप जैसे right पर click करेंगे तो यहां पे आप देखिए आपका payment यहां पे successful हो गया है तो यह इसी परकार से आप बड़े अराम से कोई भी mobile number पेटियम से recharge कर सकते हैं तो जैसे यहां पे देख सकते हैं हमें इसका message भी आ चुका है देखिए 56 रूपए का इसका message पूरा detail आ चुका है तो आप इसी परकार से payment कर सकते हैं पेटियम से कोई भी mobile number रिचार्ज तो यह वीडियो कैसा लगा आप हमारे चैनल को subscribe किए किजिए अगले वीडियो मैं आपको बता दूँगा कि आप ATM कार्ड से कैसे payment यहां पे कर सकते हैं पेटियम से तब तक के लिए धन्वाद अगले वीडियों फिर मिलते हैं